Hi guys and welcome to AUTOREVIEWS and आप सब लोगों को आज एक बार फिर से स्वागत करता हूँ मेरे एक और एक नए वीडियो पर। दोस्तों आज आप लोग देख सकते हो कि हमारे साथ है 2023 Hero Glamour Xtec E20 and आज हम लोग इस मोटरसाइकिल का एक फुल रिव्यू आपको देने वाले थे। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना समय बर्बाद किए। मेरा नाम अरुणांश हलदर और आप देख रहे हो AUTOREVIEWS का यूट्यूब चैनल। एंड अगर आप लोग इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन जरूर दबा दो हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। So guys, here is the motorcycle. This is the 2023 Hero Glamour Xtec E20. Basically सबसे पहले मैं बात करूंगा इस मोटरसाइकिल के डिज़ाइन के बारे में। तो डिज़ाइन की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिलता है। कुछ अपडेट्स हुआ है, वो अपडेट्स मैं आपको दिखाऊंगा कि ये क्या क्या अपडेट हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं इसका रिव्यू। तो डिज़ाइन तो सेम ही देखने को मिलता है जैसा आपको पहले देखने को मिलता था। एक्सटेक में जब ग्लैमर को एक्सटेक में अपडेट किया गया उस टाइम पे जो डिज़ाइन आया था वो ये सेम ही डिज़ाइन यहाँ पे अभी भी आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट की तरफ से शुरू करेंगे तो फ्रंट में जैसे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे आपको full LED headlamp, day time running lights का एक पूरा सेटअप यहाँ पे देखने को मिलता है। अब हेडलैम्प्स की बात करेंगे तो जो हेडलैम्प है, एक सेकेंड, तो हेडलैम्प आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा मतलब ब्राइट है एंड ये बेसिकली इसका जो विजिबिलिटी है ये भी काफ़ी अच्छा है। एंड जब आप लोग इस मोटरसाइकिल को रात में चलाएंगे तो ये हेडलैम्प आपको एक बेटर विजिबिलिटी प्रोवाइड करेगा फॉर श्योर। उसके बाद चलिए अब हेडलैम्प को बंद कर देते हैं। सो गाइस, हेडलैम्प के बाद अगर आप लोग दूसरे एस्पेक्ट की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को इंडिकेटर्स मिलता है। इंडिकेटर्स के डिज़ाइन की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको फ्लेक्सिबल इंडिकेटर्स दिए गए हैं एंड ऑल्सो ये हैलोजन इंडिकेटर्स इस मोटरसाइकिल में प्रोवाइड किया गया है। एंड उसके बाद जैसे ही आप लोग थोड़ा सा अंडरनीथ की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको फेंडर देखने को मिलता है। फेंडर की बात करेंगे तो फेंडर जो यहाँ पर आपको बॉडी कलर में ही फेंडर देखने को मिल जाता है। और उसके साथ अगर आप लोग फ्रंट टायर की तरफ देखेंगे तो जो फ्रंट टायर है यहाँ पे आपको MRF का टायर यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके साथ यहाँ पे आपको 5 स्पोक अलॉय व्हील दिया गया है। एंड साथ में अगर आप लोग टायर साइज़ की बात करेंगे तो 80/100 18 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिलता है। और उसके साथ फ्रंट ब्रेकिंग की बात करेंगे तो फ्रंट पे इसको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। अब उसके बाद जैसे ही आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको और ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता, यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर दिया गया है। सो उसके बाद now let's see the side profile of this motorcycle. Side profile की बात करेंगे, साइड प्रोफाइल के डिज़ाइन की बात करेंगे तो डिज़ाइन यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा फ्रेश डिज़ाइन यहाँ पे देखने को मिलता है। एंड उसके साथ ज़्यादा कुछ मॉडर्न नहीं, लेकिन ये एक सिंपल लुक के साथ ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सबसे पहले बात करेंगे इस मोटरसाइकिल के कलर्स के बारे में। तो ये मोटरसाइकिल का जो कलर्स है वो मैं आपको स्क्रीन पे मेंशन कर रहा हूँ, ये मोटरसाइकिल कौन कौन से कलर में अवेलेबल है। एंड उसके साथ अगर आप लोग बात करेंगे इस मोटरसाइकिल के डायमेंशंस के बारे में तो डायमेंशंस भी आप लोग देख सकते हो मेरे स्क्रीन के ऊपर, ये इस मोटरसाइकिल का डायमेंशन क्या है। साइड प्रोफाइल के अगर आप लोग दूसरे एस्पेक्ट की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्लैमर की एक बैजिंग देखने को मिलता है एंड क्रोम डिज़ाइन में यहाँ पे आपको एक्सटेक का बैजिंग देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा नीचे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। फुल टैंक के ऊपर देखेंगे तो फुल टैंक में यहाँ पे जो अपडेट आया वो है, आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आप E20 का बैजिंग यहाँ पे आप देखने को मिल जाता है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एंड उसके बाद अगर आप लोग फुल टैंक कैपेसिटी की बात करेंगे तो इस मोटरसाइकिल में आपको 10 लीटर का फुल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाता है। आप उसके बाद जैसे ही आप लोग फुल टैंक के थोड़ा सा पीछे इस मोटरसाइकिल के सीट्स की तरफ देखेंगे तो जो सीट्स है यहाँ पे आपको सिंगल सीट देखने को मिलता है फर्स्ट ऑफ ऑल। एंड उसके साथ अगर आप लोग सीटिंग कंफर्ट की बात करेंगे तो सीटिंग कंफर्ट भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा दिया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि सीट्स काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, चाहे आप राइडर सीट की बात करो या फिर पिलियन सीट की, दोनों सीट्स ही काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। एंड जब आप लोग इस मोटरसाइकिल को लेकर कहीं भी और शॉर्ट ट्रिप या लॉन्ग ट्रिप से जाता हो तो आपको उतनी आसानी से थकावट नहीं आएगी। थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको हीरो की बैजिंग देखने को मिलता है। यहाँ पे एक और एक अपडेट हुआ है जो है ये जो ग्रैब हैंडल आप लोग देख रहे हो, ये पहले आपको एक सिंगल ग्रैब हैंडल देखने को, मतलब ग्रैब रेल या ग्रैब हैंडल जो भी आप बोलेंगे देखने को मिलता था। यहाँ पे एक सेकंड मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये पुरानी वाली ग्लैमर है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इसका जो ग्रैब हैंडल है यहाँ पे आपको सिंगल ग्रैब हैंडल देखने को मिलता है। लेकिन इस वाले में जो ग्रैब हैंडल दिया गया यहाँ पे आपको कट्स मिलता है, दोनों ग्रैब हैंडल यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और उसके साथ अगर आप लोग थोड़ा सा अंडरनीथ की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को इस मोटरसाइकिल का रियर टायर देखने को मिल जाता है। रियर सेक्शन पे भी आपको एक अपडेट देखने को मिलता है, वो है कि इस मोटरसाइकिल के रियर पे आपको रियर फेंडर देखने को मिल जाता है। एंड ये आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आपको रियर फेंडर दिया गया है। एंड रियर टायर की बात करेंगे तो रियर पे भी इसको MRF का टायर देखने को मिलेगा। रियर टायर साइज़ की बात करेंगे तो रियर पे इसको 180 18 इंच का tubeless tyre with 5 spoke alloy wheel यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। अब उसके बाद अगर आप लोग रियर ब्रेकिंग की बात करते हो तो रियर पे इसको ड्रम ब्रेक इस्तेमाल किया गया है। एंड उसके साथ ये इसका मोटरसाइकिल का एग्जॉस्ट है। एग्जॉस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको फुल ब्लैक कलर में इसका एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है। एंड उसके बाद जैसे ही आप लोग थोड़ा सा मतलब इस साइड को देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को इस मोटरसाइकिल का इंजन वगैरह देखने को मिल जाता है। इंजन की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको 124.7 cc single cylinder air cool 4 stroke E20 OBD2 का इंजन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। जिस इंजन के अगर आप लोग पावर एंड टॉर्क की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट 10.7 bhp का पावर देखने को मिलता है and 10.4 newton metre torque with 5 speed manual transmission के साथ। आप यहाँ पे दूसरे फीचर्स की बात करेंगे, मतलब दूसरे एस्पेक्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको किक स्टार्ट देखने को मिलता है, जो एक काफ़ी अच्छी बात है। मतलब आजकल क्या होता है, काफ़ी सारी मोटरसाइकिल में किक स्टार्ट आना बंद हो चुका है एंड इस मोटरसाइकिल में किक स्टार्ट अभी भी कंटिन्यू किया, ये काफ़ी अच्छी बात है। एंड थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको foot rest and rear brake ये देखने को मिलता है। फुट रेस्ट की बात करेंगे तो जो राइडर फुट रेस्ट मतलब फुट पैक है वो आपको रबर डिज़ाइन में देखने को मिलता है। एंड उसके बाद यहाँ पे जो पिलियन फुट पैक है ये भी आपको रबर डिज़ाइन में ही देखने को मिल जाता है। अब जैसे ही आप लोग थोड़ा सा लेफ्ट साइड की तरफ जाते हो तो लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको गियर वगैरह देखने को मिलता है। इसको यहाँ पे गियर मिलता है। यहाँ पे आपको एक और एक foot peg, rider foot peg and pillion foot peg. यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड वगैरह देखने को मिलेगा। और उसके साथ यहाँ पे अगर आप लोग चेन स्पॉकेट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको एक चेन स्पॉकेट, वो आपको कवर्ड चेन स्पॉकेट देखने को मिलता है। मतलब कि आपको मेंटेन करके ऑब्वियसली रखना पड़ेगा, लेकिन आपको उतना ज़्यादा हेडेक नहीं रहेगा कि चेन गंदा हो गया है। यहाँ पे आपको चेन स्पॉकेट जो फुल्ली कवर्ड में देखने को जो, तो ये प्रोटेक्टेड मैं वो लोग प्रोटेक्शन देगा आपके चेन को, चेन स्पॉकेट को। एंड उसके साथ यहाँ पे दूसरे एस्पेक्ट की बात करेंगे तो यहाँ पे जैसे ही आप लोग हैंडल्स की तरफ जाते हो तो हैंडल्स आपको स्ट्रेट एंड हैंडल बार देखने को मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग कंट्रोल्स की तरफ देखें, हैंडल्स के ग्रिप की बात करेंगे तो ग्रिप काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड कंट्रोल्स की बात करेंगे तो कंट्रोल्स जो है यहाँ पे आपको low beam, high beam and passing light का कंट्रोल देखने को मिलता है। ये आपका टर्न सिग्नल का कंट्रोल एंड ये आपका हॉर्न का स्विच देखने को मिल जाता है। राइट साइड की बात करेंगे तो राइट साइड पे आपका i3S का एक बटन देखने को मिलेगा एंड उसके साथ थोड़ा सा नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेल्फ स्टार्ट का एक बटन देखने को मिल जाता है। So guys now let's turn on the instrument cluster. And जैसे ही आप लोग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको डिजिटल स्पीडोमीटर दिखाएगा, डिजिटल टैकोमीटर दिखाएगा। उसके साथ यहाँ पे आपको गियर शिफ्ट इंडिकेटर देखने को मिलता है, 2 ट्रिप मीटर, एक ओडोमीटर स्टैंडर्ड फीचर देखने को मिल जाता है। साथ में आपको डिजिटल टाइम दिखाएगा, साथ में रियल टाइम माइलेज भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है और उसके साथ ऊपर में आपको कुछ इंडिकेशन वगैरह देखने को मिलेगा। So guys that was my video about the 2023 Hero Glamour Xtec 125 E20। And अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दीजिए, because आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ in WhatsApp, Facebook, Instagram and Twitter. Comments में हमें ज़रूर बताना कि आपको ये मोटरसाइकिल कैसा लगा और आपको इस मोटरसाइकिल से रिलेटेड कुछ भी सवाल आपके मन में आ रहा हो तो वो भी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। हम आपके सवालों का जवाब जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे। और अगर आप लोग इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हो और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन जरूर दबा दो हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। Thank you, take care and drive safe. मिलते हैं कल फिर से एक नई वीडियो के साथ। I hope to see you in my next video. तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।